हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में लेके आया हूं एक ऐसा प्रोडक्ट जो आपने सोचा भी नहीं होगा, और अगर आप इसका बिजनेस करेंगे और इसको export करेंगे तो मिनिमम सौ से दो सौ परसेंट कमाएंगे। अब वो प्रोडक्ट क्या है दोस्तों? वो प्रोडक्ट है क्रिकेट बैट। कभी सोचा है क्रिकेट बैट को export करना? पूरे विश्व में क्रिकेट बैट की रिक्वायरमेंट है, क्रिकेट में तो होगी ही होगी ना। तो दोस्तों कौन सी क्वालिटी होती है, कौन से देशों में export करूं, स्टेप बाय स्टेप सब चीज़ इस वीडियो में सिखाने जा रहा हूं। तो अगर जो लोग इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अच्छी खासी इंफॉर्मेशन है, नया प्रोडक्ट है, कंपटीशन नहीं है, और इसको तो आप कम इन्वेस्टमेंट में भी शुरू कर सकते हैं। प्लस इसकी शेल्फ लाइफ भी ऐसी नहीं है कि हाँ ये रास्ते में ख़राब होगा। तो यानी अगर ये हमारे पास है, छः महीने भी लग जाए बिकेगा और पैसा तो ला के ही देगा। ई कॉमर्स से भी आप इसका export कर सकते हैं। तो अगर सीखना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देखिए। मैं Harsh Dhawan, international business trainer, स्वागत करता हूं हमारे चैनल पे। चलिए सबसे पहले बात करते हैं क्रिकेट बैट की क्वालिटी की। तीन तरीके की क्वालिटी जो सबसे ज़्यादा export की जाती हैं, English willow, Kashmiri willow, soft ball cricket bat. ये तीन क्वालिटी है जिनकी सबसे ज़्यादा डिमांड है। अब आगे बढ़ते हैं, डिफरेंस क्या होता है, मार्जिन कितना मिलेगा, इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ेगा। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कश्मीर विलो क्रिकेट बैट की, जो कि आपको कश्मीर में मिलेगा। सबसे पहली चीज़, ये थोड़ा सा हैवी होता है, एक्सपेंसिव कम होता है, थोड़ा मॉइस्चर कंटेंट इसमें ज़्यादा होता है। जो लोग बिगनर हैं, जैसे अगर आपको क्रिकेट सीखना है, आप एक बिगनर हैं, तो उनके लिए ये बेस्ट होता है। अब अगर मैं बात करूं प्राइस की, तो लगभग लगभग एक हज़ार से लेकर लगभग लगभग पाँच हज़ार तक ये आपको इजीली India में मिल जाएगा। और कहाँ मिलेगा? कश्मीर के अंदर। बहुत अच्छी लकड़ी का यूज़ करते हैं, लाइफ टाइम चलता है, बहुत अच्छी क्वालिटी होती है, लॉन्ग टर्म तक चलेगा। और वर्ल्ड वाइड इसकी डिमांड भी बहुत अच्छी है, क्योंकि भैया हर किसी को अगर क्रिकेट खेलना है तो दुनिया तरसती है कि बैट ऐसा होना चाहिए कि बस मज़ा आ जाए। उसके बाद बात करते हैं इंग्लिश विलो की। ये एक अलग क्वालिटी है। अब जैसा कि नाम है इंग्लिश विलो, तो सबसे पहले तो इंग्लैंड में प्रोडक्शन होता है इसका, तो ये आपको इंग्लैंड से ही मिलेगा। और हल्का होता है कश्मीर विलो से, मॉइस्चर कंटेंट कम होता है और एक्सपेंसिव ज़्यादा होता है। आप जितना भी यानी क्रिकेट देखते हैं ना, तो उसमें मैक्सिमम जो क्रिकेटर्स होते हैं, अच्छे क्रिकेटर्स होते हैं, वो प्रेफर करते हैं इंग्लिश विलो। लेकिन एक बात याद रखिए, ये एक्सपेंसिव भी अच्छा खासा होगा। मिनिमम पाँच से दस हज़ार के की शुरुआत इससे होती है और लगभग लगभग साठ हज़ार सत्तर हज़ार या इससे ऊपर भी ये जा सकता है। तो एक बिगनर के लिए तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगा, या फिर जैसे हम आम फ्रेंड सर्कल में क्रिकेट खेलते हैं तो ये हमारे लिए नहीं, ये सिर्फ और सिर्फ जो स्पोर्ट्स पर्सन है, जो क्रिकेटर्स हैं ज़्यादातर उनके लिए ये सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है। अब आप कहेंगे सर बस इतना ही, ये तो बहुत आसान है। नहीं भाई, बैट में और भी चीज़ें होती है। आज इस वीडियो में यही बताने जा रहा हूँ कि आपने बैट लेते वक्त कभी सोचा भी नहीं होगा कि क्वालिटी ऐसी होगी, इतना डिफरेंस होगा। तो ये चीज़ ध्यान में रखें। चलिए शुरू करते हैं अब इससे नेक्स्ट स्टेज। हमें जब बैट खरीदना है तो क्या क्या क्वालिटी देखनी है और प्लस जब बायर आपसे मांगेगा तो वो क्या क्या डिमांड कर सकता है। देखिए दोस्तों, एक प्रोडक्ट के बारे में ना पूरी नॉलेज होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि ये it is just a bat. हमें गली मोहल्ले में खेलने के लिए बैट नहीं चाहिए। हमें क्या करना है, हमें export करने के लिए चाहिए, हमें बिजनेस करने के लिए चाहिए। तो अगर मुझे एक अच्छा बायर मिलता है तो मैं मार्जिन कैसे लूँगा, मैं उसे अच्छी क्वालिटी का और जो उसकी डिमांड है वही दूंगा, तभी तो वो मार्जिन देगा, समझे ना। ऐसे ही export किया जाता है। चलिए बात करते हैं क्या क्वालिटी है इसकी और क्या क्या देखना है मुझको। दूसरी चीज़ दोस्तों, इसमें क्रिकेट बैट का जो हैंडल होता है ना वो देखा जाता है। अब ये डिपेंड्स करता है बैट बैट्समैन के ऊपर। सबसे पहला एक क्रिकेट बैट आता है जिसमें राउंड हैंडल होता है और दूसरा बैट आता है जिसमें ओवल हैंडल होता है। ज़्यादातर जो इंडियन जो होते हैं वो राउंड हैंडल यूज़ करते हैं, बाकी अदर वर्ल्ड में ओवल हैंडल ज़्यादा यूज़ किया जाता है। ये पॉइंट दोस्तों नोट कर लीजिए। देखिए डिपेंड करता है, अगर आप export करेंगे तो ज़्यादातर आपको ओवल हैंडल का ऑर्डर ज़्यादा मिलेगा, तो इसीलिए मैं आपको ये चीज़ बता रहा हूँ ताकि आप बायर को क्रैक कर पाएँ। अब इसमें आपको ये भी देखना है कि जो बैट है वो लॉन्ग हैंडल का है या शॉर्ट हैंडल का है। अब आप कहेंगे सर इसमें क्या डिफरेंस है। देखो यार, इसमें डिफरेंस क्या है, जो शॉर्ट हैंडल का जो क्रिकेट बैट होता है उसमें कंट्रोल जो है बहुत अच्छा बनता है, पकड़ बहुत अच्छी बनती है। लॉन्ग हैंडल वाले ज़्यादातर जैसे वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर हैं, छः फीट जिनकी हाइट ज़्यादा है, साउथ अफ्रीकन टीम के प्लेयर हैं जिनकी छः फीट हाइट ज़्यादा है, तो वो लोग ये लॉन्ग हैंडल यूज़ करते हैं। उसके बाद इसकी है ना बैट की ग्रिप्स की क्वालिटी भी अलग अलग आती है। ये डिपेंड करता है बैट्समैन के कंफर्ट जोन में कि बैट्समैन को किस तरीके की ग्रिप चाहिए। अब सबसे पहले एक चीज़ ध्यान में रखिए, जब आप बैट का बिजनेस करने जा रहे हैं, बैट को export करने जा रहे हैं, तो और क्या क्या चीज़ें देखनी चाहिए। देखिए दोस्तों, बैट जो है ना वो हाइट के हिसाब से जो क्रिकेटर है वो ख़रीदता है। जैसे अगर किसी क्रिकेटर की हाइट चार फुट से चार बाय तीन, चार फुट तीन इंच हुई, तो उसके लिए बैट का जो साइज़ है वो एक नंबर साइज़ होता है।
एक नंबर यानी बैट को भी नंबर्स दिए गए हैं हाइट के अकॉर्डिंगली। जैसे कम हाइट होता है तो कम नंबर का बैट होता है, ज़्यादा हाइट होती है तो ज़्यादा नंबर का बैट होता है। तो चार फुट से चार फुट तीन इंच वालों के लिए एक नंबर यूज़ होता है, चार फुट तीन से चार फुट छः इंच वालों के लिए दो नंबर यूज़ होता है और चार फुट छः से चार फुट नौ इंच वालों के लिए तीन नंबर यूज़ होता है। चार फुट नौ से पाँच फुट वालों के लिए चार नंबर यूज़ होता है, पाँच फुट से पाँच फुट तीन इंच वालों के लिए पाँच नंबर यूज़ होता है, पाँच फुट तीन से पाँच फुट पाँच इंच वालों के लिए छः नंबर यूज़ होता है। अगर पाँच फुट पाँच से आपकी हाइट छः फुट तक की है तो शॉर्ट हैंडल, जो अभी मैंने बताया शॉर्ट हैंडल बैट यूज़ किया जाता है, और अगर छः फुट और छः फुट से अबव है तो लॉन्ग हैंडल बैट यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों है ना इंटरेस्टिंग। अच्छा एक बात बताइए, कभी बैट का यूज़ करते समय कभी ये चीज़ सोची थी? नहीं सोची थी ना। इसीलिए तो मैं बार बार कहता हूँ, अगर आप बिजनेस करने जा रहे हैं, अगर आप import export business करने जा रहे हैं तो बिना सीखे बिल्कुल मत करिए। और याद रखिए, अगर import export business सीखना है तो export experts global तो आना पड़ेगा। भाई कैसे सीखोगे जब तक क्वालिटी के बारे में पता नहीं होगा, प्रोडक्ट के बारे में पता नहीं होगा, बायर को क्रैक कैसे करोगे? हम बायर सेलर मीट भी कराते हैं, तो आप डायरेक्ट बायर के साथ डील करके आप आगे बढ़ सकते हैं। खुद सामने बैठिए, हर चीज़ सीखिए और आगे बढ़िए। अब बात करते हैं कौन से देश import करवाते हैं सबसे ज़्यादा और कौन से देश export करते हैं सबसे ज़्यादा। दोस्तों अगर मैं बात करूं आपको सबसे ज़्यादा बायर कहां मिलेगा, तो सबसे ज़्यादा बायर आपको ऑस्ट्रेलिया में मिलेगा, यू के में मिलेगा। आजकल यू एस ए में भी बैट का import बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। साउथ अफ्रीका को टारगेट करिए, उसमें भी अच्छा खासा बायर मिलेगा। न्यूजीलैंड को टारगेट करिए, उसमें भी अच्छा खासा बायर आपको मिलेगा। अगर मैं बात करूं कौन कौन से देश India के अलावा export कर रहे हैं बैट बना के, तो यू ए ई भी export कर रहा है बैट को, श्रीलंका भी export कर रहा है बैट को, यू के भी export कर रहा है, चाइना भी export कर रहा है और यू एस ए भी बैट बना के export कर रहा है। अगर मैं एच एस कोड की बात करूं तो एच एस कोड है इसका। और अगर मैं बात करूं कि गवर्नमेंट इसमें इंसेंटिव्स क्या देती है, तो रोड टैप देती है एक परसेंट और डी बी के one point five zero percent. अगर मैं बात करूं कि मुझे बैट कहां से मिलेगा, India में कौन कौन सी स्टेट में प्रोडक्शन हो रहा है, तो सबसे पहले कश्मीर आप जाइए, वहां पे आपको बहुत अच्छी क्वालिटी मिलेगी। उत्तर प्रदेश से आप बैट खरीद सकते हैं, पंजाब से आप बैट खरीद सकते हैं, दिल्ली से भी बैट खरीद सकते हैं, हरियाणा से भी बैट खरीद सकते हैं और तमिलनाडु से भी बैट खरीद सकते हैं। दोस्तों ये था क्रिकेट बैट। और भी ऐसे प्रोडक्ट में अगर आप बिज़नेस करना चाहते हैं, मार्जिन लेना चाहते हैं, तो हमारे चैनल के साथ बने रहिए। Import export business प्रैक्टिकली सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पे नंबर आ रहा होगा, वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराइए और हमारी Practical Training ज्वाइन कर सकते हैं ऑनलाइन और ऑफलाइन। इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।